हरिया नाम का ये सुअर इस पॉन्ड में नहा रहा होता है। हरिया ठीक तरह से नहा पाता, उससे पहले ही मंगला और उसकी टीम उसको घेर लेती है। तभी मंगला ज़ोर से अपने साथियों को बोलता है, दोस्तों शकले से तो ये बिरजू का रिश्तेदार लगता है, इसको इतना मारो इतना मारो कि इसकी आवाज़ सुनकर खुद बिरजू को यहाँ आना पड़े। ये सुनकर हरिया दर्द भरी आवाज़ में बोलता है, अबे सालो मैं तो एक मुसाफिर हूँ, यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा थोड़ा नहा के ठंडा हो जाऊँ, लेकिन मुझे क्या पता था तुम लोग भी मुझे ठंडा करने के लिए आ जाओगे। हरिया की बातों का जंगली कुत्तों पर कोई असर नहीं होता और वे लोग हरिया को इतना मारते हैं, इतना मारते हैं कि हरिया हमेशा के लिए ठंडा हो जाता है। ये सातवां सुअर था जिसने बिरजू के चक्कर में अपनी जान गंवाई। ये आंकड़ा और कितना बढ़ेगा ये तो वक्त ही बताएगा।